अगर तुम्हें ये एम्पायर संभालना है तो ये ये एटीट्यूड तुम्हें बदलना होगा।
एटीट्यूड तो खानदानी है लीला जी, खून में।
बॉलीवुड में अगर कोई सही मायनों में सुपर स्टारडम डिजर्व करता है तो वो है none other than ranbir kapoor, इसमें कोई शक नहीं है। वो इसलिए क्योंकि ये बंदा अपनी वर्सटाइल परफॉर्मेंस के साथ साथ अगर किसी चीज के लिए जाना जाता है तो वो है अपना unique and authentic movie selection. वो फिर चाहे वेकअप सिड हो, रॉक स्टार, ये जवानी है दीवानी, रॉकेट सिंह, संजू, ब्रह्मास्त्र या फिर एनिमल, सबके सब एक से बढ़कर एक। और ये बंदा भी अपनी रियल लाइफ में खुद को कभी नहीं दिखाता फेक, क्योंकि ये इंस्टा पर है ही नहीं।
क्या बात कर रहे हैं?
तो चलो फिर आज के इस वीडियो में बात करेंगे ranbir kapoor की ऐसे ही UPCOMING MOST ANTICIPATED MOVIES की, जिसको बनाने में टाइम तो लगेगा लेकिन एक बार बन जाए तो बॉक्स ऑफिस खत्म। और वैसे भी बड़े सयाने कह के गए हैं, अच्छी चीजें बनने में हमेशा टाइम लेती है।
बात तो सही है। <laughs>
नंबर 1, रामायण पार्ट 1। भाई साहब ये 2 पार्ट्स में बनने वाली एपिक फिल्म होने वाली है, जिसको डायरेक्ट करेंगे नितेश तिवारी और जिसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट करके इन लोगों ने बता दिया है कि हम इसको दिवाली 2026 में रिलीज करेंगे पहला पार्ट, और सेकंड दिवाली 2027 में। और रिसेंटली खबरें आ रही है कि ranbir kapoor ने अपना पोर्शन इसमें से कंप्लीट कर लिया है, जहां पर वो प्ले करने वाले हैं लॉर्ड राम, और वो दूसरी फिल्म की शूटिंग के लिए भी जुड़ चुके हैं, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। मेहनत की अगर बात करूं तो भाई साहब एनिमल में बंदे ने इतना सारा वजन बढ़ाया था, पूरा कम कर दिया, खुद वीगन बन गया। अपार्ट फ्रॉम ranbir kapoor, रामायण जो प्रोजेक्ट है मोस्ट इंटरेस्टिंग बन जाता है। कुछ चीजें और है, लाइक साई पल्लवी इसमें सीता माता कैरेक्टर प्ले करने वाली है, सनी पाजी as Hanuman and most interesting character Ravan play करेंगे none other than rocking star Yash. और खुद नितेश तिवारी इसको डायरेक्ट करने वाले हैं, जिन्होंने लास्ट टाइम दंगल दी थी, जिसका रिकॉर्ड आज तक नहीं तोड़ पाया। मतलब लगता है अभी अपनी फिल्म से अपनी फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ेंगे, क्योंकि इसका बजट भी भाई 835 सीआर है और इसमें हमें कोई डाउट नहीं कि इसके विजुअल इफेक्ट्स एकदम ग्रैंड लेवल पर होने वाले हैं, क्योंकि जो इसको कंपनी विजुअल इफेक्ट्स दे रही है, मैं बात कर रहा हूँ डी नेगेटिव की, उसके ही फाउंडर नमित मल्होत्रा इसके प्रोड्यूसर भी बन चुके हैं, यश भी प्रोड्यूसर है और खुद नितेश तिवारी। तो इस फिल्म को नहीं लगेगी बीमारी। सेकंड मूवी है लव एंड वॉर। रामायण का अपना पोर्शन कंप्लीट करने के बाद अब ranbir kapoor जुड़ चुका है संजय लीला भंसाली की लव एंड वॉर करने में, जो में भी एक लव ट्रायंगल मूवी होने वाली है, जिसमें उनके साथ नजर आने वाली खुद उनकी बाइक को साइको आ, आ, मतलब आलिया एंड एक्टिंग के बादशाह विक्की कौशल। वैसे इंटरेस्टिंग बात तो ये भी है कि ranbir kapoor अब सेकंड टाइम संजय लीला भंसाली के साथ यहाँ पर नजर आएंगे आफ्टर सावरिया डेब्यू। वैसे ये बन रही है विद द बजट ऑफ 200 सीआर। तीनों ने भी इसकी शूटिंग शुरू कर दी है और ये रिलीज होगी मे बी 2026 तक। अब आती है वो मूवी जिसने एसआरके की लास्ट ऑफ द स्टार की बात को झूठा ठहराकर ranbir kapoor को अगला सुपरस्टार बना दिया, और वो है Animal. After love and war ranbir kapoor Animal के सीक्वल animal park में काम करेंगे, जहां पर संदीप रेड्डी वांगा हमारा कंफ्यूजन दूर करेंगे कि एनिमल के लास्ट में जिसने किया था वो था कौन, रणविजय या फिर अजीज।
तू है कौन रे?
वैसे देखने में मजा आएगा रणबीर वर्सेस रणबीर, और शायद इसमें अबरार की बैक स्टोरी भी दिखाई जाएगी कि वो गूंगा हुआ कैसे और अजीज की असली शक्ल कैसी थी। वैसे असली शक्ल से याद आया, फैंस डिमांड कर रहे थे कि हमें अजीज का असली चेहरा अगर किसी को देखना है तो विक्की कौशल को देखना है। वैसे तुम्हारा क्या ख्याल है भाई? जहां एनिमल बनी थी सिर्फ और सिर्फ 100 सीआर में और कमाया था उसने 917 सीआर, तो भाई अब तो इसका बजट ऑलमोस्ट 300 सीआर तो होगा ही animal park का। और कमाई की बात क्या ही करूं भाई, 1500 करोड़ तो Fourth one again most interesting and excited project है ब्रह्मास्त्र पार्ट टू देव। देखो भाई, भले ही ब्रह्मास्त्र का स्क्रीन प्ले थोड़ा सा एड़ा वकड़ा था और डायलॉग्स कचरा, लेकिन भाई कुछ भी कहो डायरेक्टर अयान मुखर्जी का विजन और इसके विजुअल इफेक्ट्स इसकी जान थी। लिटरली मुझे ऐसा लगता है कि आफ्टर रावण एंड क्रिश इस मूवी ने असली वीएफएक्स का मतलब समझाया। वैसे मैंने अयान मुखर्जी की विजन के बारे में इसलिए बात की क्योंकि अयान मुखर्जी ने दस साल लगा दिए इसकी पूरी तरीके से स्क्रिप्ट लिखने में, क्योंकि ये मूवी ट्रायोलॉजी बनने वाली है जिसका पार्ट वन तो रिलीज हो चुका है, अभी सेकंड होगा ब्रह्मास्त्र पार्ट टू देव। जहां भी अयान मुखर्जी वॉर टू को डायरेक्ट करने में बिजी है, जैसे वहां से फ्री होते हैं और रणबीर यहां से फ्री होते हैं तो दोनों इस पर काम करेंगे। बट बट आज भी पब्लिक में डिस्कशन का मुद्दा बन चुका है कि भाई देव बनेगा कौन। पहले जहां पर खबरें आ रही थी कि रणवीर सिंह इसको प्ले करेगा, अभी तो तुम लोग डिसाइड करो, लेकिन एक और बंदा है जो इसको अच्छे से प्ले कर सकता है, वो है नन अदर दैन ऋतिक रोशन। जहां मेरी मानो तो ऋतिक रोशन को एक काम करना चाहिए, अपने बाल बढ़ाकर क्रिश फोर और ब्रह्मास्त्र टू की शूटिंग साइमल्टेनियसली शुरू कर दे तो भाई फैंस के लिए सबसे बड़ा गिफ्ट यही होगा।
ये करेक्ट लड़का है इस घर में।
लेकिन अगर इसके बियॉन्ड जाकर सोचे तो ranbir kapoor ही देव का कैरेक्टर प्ले कर सकता है, जैसे शमशेरा में प्ले किया था बाप बेटा सेम, तो इसमें क्यों नहीं।
बात तो सही है। <laughs>
जब ब्रह्मास्त्र पार्ट वन का बजट था ऑलमोस्ट 400 सीआर और इस मूवी ने 431 सीआर कुछ कमाए और हिट साबित हो गई, तो अब मान के चल सकते हैं कि इसका बजट 500 सीआर तक हो सकता है और रिलीज होगी 2026 के एंड या फिर 27 के स्टार्टिंग में। Last but not the least Dhoom four. भाई साहब ये तो मेरे लिए अनएक्सपेक्टेड सरप्राइज था, जहां पर मैं दूर दूर तक ranbir kapoor का इस रोल के लिए नाम इमेजिन नहीं कर पा रहा था। भाई वायरएफ वाले कब से बोले जा रहे हैं आफ्टर आमिर खान धूम फोर में अगर कोई एंटी हीरो बनेगा तो वो होगा सलमान या फिर शाहरुख, लेकिन नहीं, रणबीर ने बोला तो रुक अब भी ठीक करके देता हूं। और भाई बंदे को एंटी हीरो बनता देखना कैसा रहेगा ये हम एनिमल में देख चुके हैं, जहां पर कहीं ना कहीं रणविजय का कैरेक्टर भी एंटी हीरो टाइप ही था, मगर भूलना मत अजीज भी उसी ने प्ले किया है। जहां मुझे तो इस बंदे की वर्सटैलिटी पर कोई शक नहीं है, after John Abraham, Hrithik Roshan और आमिर खान ये पर्दे पर धूम मचाता कैसा दिखेगा। लेकिन साथ में ये भी है कि मैं पर्सनली अक्षय कुमार को ये धूम की बाइक चलाकर अपने डूबते करियर को बचाता हुआ देखना भी चाहता था, लेकिन भाई साहब तो अपने नॉस्टैल्जिक कॉमेडी का सहारा ले रहे हैं अपना कमबैक करने के लिए। चलो ये भी ठीक है। वैसे अगला वीडियो उनकी अपकमिंग मूवीज पर है तो प्लीज सब्सक्राइब करके रखना और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और अगर प्रभास के फैंस हो या फिर नहीं भी हो तो ये वीडियो जाके जरूर देखना, उनकी अपकमिंग मूवीज पर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। मैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते जा रहा हूँ। भाई साहब रोज के वीडियो आ रहे हैं, प्लीज सब्सक्राइब करके सपोर्ट दिखाओ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, मैं हूं अजय कुमार, बाय।